प्रधार मंत्री मोदी के असम दौरे पर असम के मुख्य मंत्री हिमंत विश्व शर्मा ने मीडिया से बात की मुख्य मंत्री हिमंत विश्व शर्मा ने कहा कि प्रधार मंत्री मोदी गुहाती आए हैं उन्होंने लगभग 20,000 करो रुपे की परियोजनों का सिलन्यास और उधगाटन किया 20-30 दिनों के बाद वो फिर से असम आ रहे हैं और हमें 20,000 करो रुपे की सौगार दे रहे हैं उन्होंने आगे कहा कि मैं 2001 से राजनीती में हूँ और मैंने असम में इस तरह का निवेश कभी नहीं देखा बीना कोई निवेश कॉनक्लेव बनाए हम लगभग 70,000 से 80,000 करो रुपे का निवेश कर रहे हैं इस तरही असम के लोगों के लिए सबसे अच्छा समय हैं मैंने अधिकारिक तौर पर इसकी जाच नहीं की है आसम अच्छा मामम्च क हम भैटि रहे हो अकले स अउनिक वा बने स devi हाट सम्वेश क कर दो फैज्द छ फौर तरह के रहे हो जो अश्धना सम्राव 2 हम at 10.000 को बीऑन प्लीवार इसकतर व् perspective प्रफिटम्स प्रफिट में इन असाम, what people were objecting 30 years before, की आवर कुड़ी इस बिंग तकन आउट अवड़ दास्टेप, तोधेड प्रामीनिस्टरी इस सेंदिंग प्राइड ब्रेकृट तो असाम, he is not only instrumental in expanding the refining capacity in Numaligar, he is also doing it for Gongaigam, he is doing it for Gohati, he is doing it for Digboy. All the four refineries of Assam is under expansion span, all the refineries are getting expanded, where from fresh crude will come, Assam is not producing more crude, Assam crude production is static, so in order to run refineries of Assam, Prime Minister is sending crude from Paradeep to Assam, So when Assam even aspired for that, when people of Assam demanded for that, we never demanded for all these things also, because we were not aware that it is possible to send back crude from Paradeep to Gohati or to Numaligar. So these are the golden period of Assam.